मुक्य मंत्री डिजिटल सेवा योजना के तथ प्री में महिलाओं को जो स्मार्टपॉन मिलने थे उसके बारे में अब एक न्यू अपडेट आई हैं और इस अपडेट के एक्कॉर्डिंग 25 जुलै से इसका प्रोसेस प्रारम हो चुका हैं और ये पूरी की पूरी संभावन है कि 7 अगस्त से ये मुवलपॉन मिलने लग जाएंगे तो आज के इस वीडियो में इस योजना की नई गैडलाइन के एक्कॉर्डिंग कंप्लेट जानकारी देने वाला हूं और अब ये कंपम हो चुका हैं कि आपको मुवलपॉन अगस्त महिने के अंदर ही मिलने वाले ह जिस भी मेला को मुवलपॉन लेना है तो इस वीडियो को एंड तक देखना है अगर आप इस वीडियो को एंड तक नहीं देखेंगे तो आपको कोई भी जानकारी नहीं मिलेगी और आप नहीं समझ पाएंगे कि आपको मुवलपॉन कैसे मिलेगा तो वीडियो को पूरा ए किसे आपके बैंक खाते में deposit किये जाएंगे कितने recharge के पैशे दिये जाएंगे किस परकार से mobile की खरीद करेंगे और कहां पर जाके mobile की खरीद करेंगे तो जितने भी सवाल है इस योजना से जुड़े हुए सभी सवालों के complete जवाब प्लस complete process मैं आपको समझाने वाला हूं त जिसे की हर एक जानकरी मिलेगी और आप complete detail में समझ पाएंगे कि आपको ये mobile फ्री में किस परकार से मिलेगा तो वीडियो स्टाट करें उससे पहले channel पर पहली बार आए तो channel को subscribe भी करना है और all notification भी on करना है जिसे जब भी इसी योजना की और कोई update मैं आपके ले लेके आ पिट किन महिलाओ को सबसे पहले दिया जाएगा क्योंकि पर्तम दोर के अंदर 40,00,00,00 महिला को ही ये प्री में स्मार्टपॉन दिये जाएंगे तो इन 40,00,00,00 में किसे-किसे सामिल किया गया है तो सबसे पहले विद्वा वे एकल नारी pension ले रही महिलाए यानि कि जिस कि इसे के भी विद्वा या फिर एकलनारी पेंशन आ रहे हैं उन सभी को यह दिया जाएगा सबसे पहले यह स्मार्टपॉन इसके अलावा एक मेहतुपुन बिंदू और हैं जिस किसी भी लड़की की एज 18 वर्ष से कम हैं उन सभी को जो स्मार्टपॉन दिया जाएगा उसके लड़की को उसकी माता का अधार का अधार का अधार का अधार का यह दिया जाएगा कार्ड माता को साथ में लेके जाना होगा तभी उसे यह स्मार्टपॉन दिया जाएगा इसके अलावा अगर कोई समस्या आती हैं तो 181 पे कॉल करके आप सीखाई भी दर्ष करवा सकते हैं मोबाइल लेने में किसी भी प्रकार की कोई समस्या आती हैं तो तो यह तो होगी पात्रता की बार तो यहां पे बताया गया है कि डीवीडि के माध्यम से मोबाइल पॉन की रासी वह सीम कार्ड का वीतराण सांध अगध्ष से परस्तावित थे है यानि कि सांक अगध्ष से यह मिलने लगने की पूरी कि पूरी संभावना हैं अगला पॉइंट आपको मुबलपॉन लेके आ सकते हैं मुबलपॉन का जो सिवीर लगेगा उसके अंदर आपको कब जाना है तो यहां पर सिवीर का समय है सुबह दस बज़े से लगा के साम से मज़े तक सोमवार से सनीवार तक यह लगेंगे रविवार को कोई भी कैम नहीं लगेगा अगला पॉइं इस तर पर या फिर आपके जिल्ला इस तर पर कैम लगेगा उस समय आपको वहां पर जाना है वहां पर जब भी आप जाएंगे तो अपना जन आदार कार्ड आदार कार्ड साथ में लेके जाएंगे साथी साथ जब आप वहां पर जाएंगे उस समय सबसे पहले आप वहां phone की खरीद करेंगे उसके बाद e-wallet आप download करेंगे अपने mobile phone के अंदर इसके लिए वहाँ पे लोग बैटे होंगे आपकी मदद करेंगे उसके बाद dbt के माजियम से जो भी पैसे आपके बनते हैं वो आपके bank काते में transfer कर दिये जाएंगे अब सवाल है कि कितने पैसे आपके bank काते में transfer किये जाएंगे अब जो पैसे आपको दिये जाएंगे dbt के माजियम से वो 7,800 रुपे दिये जाएंगे इस में से 6,125 रुपे आपके mobile phone खरीदने के लिए और पीछे के 775 रुपे आपके mobile recharge के लिए जो की 9 मेंनों का होगा ये जो पैसे मिलेंगे 7,800 रुपे अगर आप चाए तो इसे अधिक रासी का smart phone भी खरीद कर सकते हैं ऐसा कोई नियम नहीं है कि आपको इतने ही पैसे का mobile phone खरीदना है अगर आप चाहे तो आपने खुद की पैसे लगा के इसे अच्छा mobile भी खरीद कर सकते हैं वहाँ पर जो भी परतिनेदी बैटे होंगे mobile phone लेके उनके पास से आप ये खरीद सकते हैं अब एक सवाल की 9 मेंनों का recharge ही क्यों दिये जा रहा हैं क्योंकि इस वितनी वर्ष के अंदर 9 मेंने ही सेस हैं इसलिए 9 मेंनों का recharge दिये जा रहा हैं उसके बाद 1 अपरेल 2100 को आपका mobile recharge करवाने के लिए आपके बैंक खाते में DBT के माधियम से 900 रुपे ट्रांसपर कर दिये जाएंगे ये 900 रुपे दो वर्ष आपको मिलेंगे जिसका आप इस्तिमाल mobile recharge करवाने में कर सकते हैं ये जरूरी है कि आपकी SIM एक्टिवेट होगी तब ही ये पैसे आपको दिये जाएंगे जब आप स्मार्टपॉन के खरीद करेंगे तब जियो, बी एसनल, वोड़ापॉन, एटेल इनकी SIM खरीदनी होगी अगले बहुत सारे ऐसे बिंदू हैं जिसको की एक आम जंदा को जानना जरूरी नहीं है लेकिन कुछ एक और बिंदू हैं जो की मैं आपको बदा देता हूँ जो सिविल लगेंगे, उसके अंदर उसे एक बदलाव हो सकते हैं यानि कि जाजिला कलेक्टर द्वारा ये निन्ने लिया जाएगा कि वो अपने चत्र के अंदर कहाँ पे कैम पे लगवाना चाहते हैं उसके according वो camp लगाई जाएंगे जहां पे उनको जरूरत महसूस होगी तो camp का schedule बदल सकते हैं ये जो camp है अगर मा के परतम सब्ता से लगने लग जाएंगे तो आप समझ सुके होंगे कि ये जो free में mobile phone मिलने वाले हैं इस वर्ष इसका नया process क्या है और किस परकार से free में smart phone दिये जाएंगे आपको ये जानकर एची लगी हो तो channel को subscribe भी करे all notification भी on करे जिससे की ऐसे ही और वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके तो